दशहरा यानी दसों इंद्रियों के ऊपर विजय प्राप्त कर लेना। जब तक आप इन दसों इंद्रियों के ऊपर विजय प्राप्त नहीं करोगे, आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। कितना भी प्रयास कर लो, कितनी भी कोशिश कर लो, कितने भी हाथ पैर मार लो, कितनी भी बातें बना लो, कितनी भी कथाएं सुन लो, कितने भी उत्तर ढूंढ लो, कितने भी प्रश्न पैदा कर लो, कितने भी संकल्प पैदा कर लो, कितने भी विचार पैदा कर लो, कितने भी जवाब दे लो, कितने भी भाग लो, कितने भी बच लो, काम नहीं होगा। यानी रावण का जो मरने का खेल है, यानी जो ये मन रूपी रावण है, दस शीश हैं इसके, यानी दसों इंद्रियां, बार बार सिर काट रहा है। नाभि या अमृत, यानी नाभि के अंदर जो सोई पड़ी ऊर्जा है, वो जब तक उसके ऊपर बाण नहीं लगेगा वो जगेगी नहीं, ऐसे ही सोई पड़ी रहेगी। उस कुंडलिनी शक्ति को जागृत करना। उन्होंने कहा कि आप इसके बार बार सिर क्यों काट रहे हो? प्रश्न ये उठता है, राम को तो सब कुछ पता, विभीषण ने बता भी दिया कि नाभि में तीर मारो, लेकिन वो फिर भी बार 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 सिर काट रहे। वो गए, प्रभु आप इतना समय क्यों लगा रहे हो, क्यों बार बार आप ये सिर काट रहे हो? सीधा तीर मारो हृदय के अंदर, समाप्त कर दो। उन्होंने कहा, यही के हृदय बस जानकी, जानकी उर्मम वास है, मम उदर भुवन अनेक, लागत बाण सब नाश है। कि इसके हृदय में जानकी जी का वास है और जानकी जी के हृदय में मेरा वास है, यानी श्री राम जी का वास है, और मेरे उदर में यानी मेरे अंदर में अनेकों भुवन ब्रह्मांड हैं। अगर मैंने रावण के हृदय में तीर चला दिया या रावण के हृदय में तीर मार दिया तो सबका सब ब्रह्मांड समाप्त हो जाएगा।
समझे आप इसका अर्थ कि एक तीर के द्वारा पूरा का पूरा ब्रह्मांड नष्ट हो जाएगा, कुछ भी शेष नहीं रहेगा, क्योंकि उसके हृदय में प्रकृति को उन्होंने धारण कर रखा था और प्रकृति के हृदय में वो परमात्मा विराजमान रहते हैं। जब एक दूसरे के अंदर विराजमान है और वो छोड़ नहीं पा रहे हैं, इस कारण से बार-बार उनका ध्यान भंग करने के लिए, उनकी जो लो लगी हुई थी उसको तोड़ने के लिए, उनकी जो एकाग्रता माँ सीता के अंदर जो लगी हुई थी उसको भंग करने के लिए, जिस प्रकार से आपका ध्यान एकाग्र लगा हुआ हो, आपको शरीर को कहीं चोट लग जाए, ध्यान एकदम चोट के ऊपर हो, कहीं दर्द शुरू हो जाए, ध्यान दर्द के ऊपर जाए, उसी प्रकार से उसका ध्यान भंग करने के लिए, उसका वहां से वो तार डोरी कट करने के लिए कि वहां से तार टूट जाए और हृदय से उसका रूप हट जाए। जो ही उसका रूप हटा, एक पल भी नहीं लगाया उन्होंने कि एक पल लगा हो, बिल्कुल भी नहीं लगा, वो हटा और काम निपट गया। इसका वर्णन सब लोग अपने अपने तरीके से करते हैं, अपने अपने विचारों से करते हैं। मैंने ये जो बोल दिया इसके ऊपर भी आप हजारों लोग हजारों प्रकार से विचार करेंगे। कोई सही बताएगा, कोई गलत बताएगा, कोई अच्छा बताएगा, कोई नया बताएगा, कोई पुराना बताएगा, कोई किसी के विचार बताएगा, कोई मेरे विचार बताएगा। अनंत अनंत प्रकार से इसकी विवेचनाएं करेंगे। कोई अच्छा बताएगा, कोई बुरा बताएगा। अर्थ ये अच्छे बुरे का नहीं है, अर्थ ये है कि आपने अपना दशहरा मनाया या मात्र मिठाइयाँ और भोजन और ये त्योहार मना करके अस्तित्व को भूल गए। आप ये बाहरी कर्म करते करते थोड़ा अंदर में झांकने की भी कोशिश कीजिए, अपने को उस तराजू में तोलने का प्रयत्न कीजिए जिसमें आप तोल करके अपने आप को जान सकें, अपने आप को खोज सकें, अपने आप को पा सकें, अपनी दसों इंद्रियों के ऊपर काबू हो सके और आपके अंदर में जो ये रावण रूपी राक्षस बैठा हुआ है इसका वध किया जा सके और आप इन बुराइयों के ऊपर अच्छाइयों की विजय प्राप्त हो सके। ऐसा प्रयास और प्रयत्न हर समय करते रहिए।